Hello everyone, welcome to back my channel. आज हम ये आलू और ब्रेड के इंस्टेंट रेसिपी बनाएँगे जो बिना तड़के लगाए मिनटों में बनने वाली है। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले बेसन ले लिया है, तो उसमें मैंने ये पानी डाल के पहले इसका घोल बना लिया है। इसमें आप कुछ चीज़ें ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं जब घोल बना लूँगी तब इसमें चीज़ें ऐड कर दूँगी। आप यहाँ पे एक साथ पानी ना डालिएगा, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका गाढ़ा बैटर बना दीजिएगा। देखिए बिल्कुल इस तरह। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे और एक छोटी चम्मच हल्दी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे हमने मिक्स कर लिया है। देखिए थोड़ा गाढ़ा है बैटर, इसमें हम फिर से थोड़ा सा पानी मिलाएँगे और इसका फिर से घोल बना लेंगे। तो यहाँ पे बिल्कुल हमें इस तरीके का परफेक्ट बैटर चाहिए। अब यहाँ पे मैंने धनिया ले ली है और अदरक, लहसुन और मिर्ची ली है। इसे हमें ऐसे नहीं डालना है, थोड़ा सा कूट लेना है। तो यहाँ पे हमने चार उबले आलू ले लिए हैं, इस कर लेंगे अच्छे से। देखिए बिल्कुल इस तरीके का। अब इसमें हम सबसे पहले धनिया मिला देंगे और ये पेस्ट है ना जो हमने कूटा था उसको मिला दिया है। अब यहाँ पे हमने सबसे पहले चाट मसाला मिला दिया है। मसाला हम यहाँ पे लगभग आधे चम्मच तक मिलाएंगे, ज़्यादा नहीं, नहीं तो इसका ही स्वाद आएगा। अब इसमें हम थोड़ा सा एक चम्मच के लगभग शेजवान चटनी मिलाएंगे। आप इसको बिल्कुल स्किप मत करिएगा, ये चटनी डालने से स्वाद और बढ़ जाएगा। और उसके बाद हम ये थोड़ा सा जीरा लिए हैं, उसको डाल दिए हैं। इन्हें डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारा हम पूरा। तो यहाँ पे जब तक हम मिक्स कर रहे हैं, हम कढ़ाई में एक रख देंगे तेल गरम होने के लिए और रिफाइंड ऑयल का यूज़ करेंगे हम इसमें। तो यहाँ पे हमारा मिक्स हो गया है अच्छे से। अब हम लेंगे ब्रेड, उसको चारों तरफ से काट लेंगे। आप इसे बिना काटे ही बना सकते हैं। अब यहाँ पे बीच में से इसे कट लगा देंगे सबसे पहले और इसमें थोड़ा सा बैटर लेंगे बिल्कुल इस तरीके का, और दूसरे ब्रेड से लगा के हमें जो घोल बनाए हैं ना उसमें डाल के फिर तेल में डालेंगे। अगर आपको यहाँ पे ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है बैटर तो आप अपने हिसाब से थोड़ा और पानी डालिएगा और इसे थोड़ा पतला कर दीजिएगा। अब मैं इसमें डुबो दूंगी और फिर डायरेक्ट तेल में इसे डाल दूंगी। आपको इससे बहुत ही हल्के हाथों से करना है।
तो यहाँ देखिए हमने एक बार में दो डाला है और फ्लेम हाई किया है और एक मिनट तक ही पकाया था एक साइड। अब दूसरी साइड हम थोड़ा मीडियम कर देंगे ताकि ये अंदर तक अच्छे से पक जाए, क्योंकि हमने बिना आलू पकाए डाला है इसलिए। तो यहाँ पे हमारा देखिए हो चुका है। हमने दूसरी साइड भी दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाया था और ये ब्राउन हो चुका है। तो हम इसी तरह देखिए सारे बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दूसरा भाग भी डाल दिया है, इसे भी पका लूँगी मैं। तो मैं आपको लास्ट में दिखाती हूँ। तो यहाँ देखिए बिल्कुल इस तरीके का बना है। आप तुरंत बना सकते हैं बिना आलू को तड़का लगाए, डायरेक्ट बॉईल करके बना सकते हैं बहुत इजी तरीके से। सो रेसिपी पसंद आए तो सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much.